Hello everyone, I welcome again to all of you in my B Ed tutorial classes Success in Teaching Field. Friends, हम डिस्कस कर रहे हैं प्रीवियस क्वेश्चन जो बीएड में पूछे गए हैं 2019 के। मैंने सारे क्वेश्चन डिस्कस कर दिए हैं और उसमें बहुत अच्छे तरीके से मैंने सारे वीडियोज़ को एक्सप्लेन करके बता दिया है। यहाँ पर हम 2018 में जो क्वेश्चन पूछे गए हैं उसके फर्स्ट यूनिट का चाइल्डहुड एंड ग्रोइंग अप का जो क्वेश्चन अभी चल रहा है उसके फर्स्ट यूनिट का जो पहला क्वेश्चन है वो मैंने डिस्कस कर दिया है। उसके बाद में यहाँ पर आप देखेंगे कि ये जो दूसरा क्वेश्चन है यहाँ पर हम लोग दूस-, दूसरा क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। देखते हैं क्या है। Discuss Piaget's cognitive theory of development and enumerate a knowledge of individual difference essential for teacher. यहाँ पर ये जो वर्ड दिया हुआ है ये देखिए, यहाँ पे इस वर्ड से आपको परेशान नहीं होना है। ये जो एनुम-, एनुमरेट का वर्ड दिया है इसका मतलब सिर्फ क्या होता है, एक्सप्लेन करना। ये सिर्फ भटकाने के लिए दिमाग को देते हैं, इसके लिए परेशान नहीं होना है। Knowledge of difference essential of teacher, यहाँ पर हिंदी में भी समझ लेते हैं। ये देखिए यहाँ पर क्या समझा रहा है। पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत की व्याख्या कीजिए तथा वैयक्तिक भिन्नता का ज्ञान शिक्षक के लिए अनिवार्य है, विवेचना कीजिए। अब आप समझ लें इस बात को। इसके कहने का मतलब है, क्वेश्चन का क्या मतलब है, पहले तो क्वेश्चन समझिए। ये कह रहा है कि संज्ञानात्मक विकास में जो पियाजे ने Cognitive development की बात की है उसको अब वो उनका जो थ्योरी है उन्होंने जो बांटा है चार स्टेजेस में डेवलपमेंट के, बच्चों किस तरह से sensory motor stage, pre operational, operational, formal, ये सारे स्टेजेस जो है मैंने पहले वीडियो में, पहले वीडियो में ए टू जेड एक्सप्लेन कर दिया है। वीडियो थोड़ी लेंथी है लेकिन बिलीव करो कि उसके अलावा आपको कभी भी लाइफ में Cognitive development को समझने के लिए वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मैं आपको आई, आई कॉन्टैक्ट में दे दूंगा, यहाँ पर क्या कहते हैं इसका लिंक दे दूंगा, वो वहाँ पर आप जा करके उस पूरे वीडियोस को देख करके समझ सकते हैं पूरी बात को। यहाँ पर डिस्कस करेंगे तो वीडियो लेंदी हो जाएगा और टाइम वेस्ट करके कोई फ़ायदा नहीं है, इसीलिए हम यहाँ पर क्या डिस्कस करेंगे। यहाँ पर जो दूसरा पॉइंट है आपका ये कह रहा है यहाँ पर क्या कहते हैं नॉलेज ऑफ इंडिविजुअल डिफरेंस है ना, knowledge of individual difference essential for teacher, यानी टीचर को एक बच्चे का जो नॉलेज होना चाहिए इंडिविजुअल डिफरेंसेस में, उसको यहाँ पर हम लोग डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर जो मैं पहले आपको बता दूं कि इस क्वेश्चन को लिखेंगे कैसे। इस क्वेश्चन को आप इस तरीके से लिखेंगे, ये देखिए यहाँ पर आप क्वेश्चन को कैसे लिखेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल तो आप मीनिंग को बताएंगे, इंडिविजुअल डिफरेंस होता क्या है, फिर ने, नेचर को बता सकते हैं, या ये देखो यहाँ पर पूरी तरीके से मैंने आपको मटेरियल प्रोवाइड करा दिया है, आप एक एक वर्ड को यहाँ पर एक्सप्लेन कर सकते हो। और इंडिविजुअल डिफरेंस का जो मीनिंग, नेचर और पूरा जो एक्सप्लेनेशन है वो मैंने आपको 2019 में भी ये क्वेश्चन पूछा गया है, 2018 में भी ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है, बस कुछ चीज़ें उसमें ऐड करके पूछा जा रहा है। तो यहाँ पर आपको मैं एक टाइम वेस्ट के लिए मैं पूरे वीडियोज़ को दोबारा से नहीं बना रहा हूँ, बल्कि ये सारे मटेरियल्स आपको पहले वाले यूनिट में ही, यानी कि फर्स्ट 2019 में जो पूछा गया है इंडिविजुअल डिफरेंसेस पे, मैंने एक एक पॉइंट पे डिस्कस कर दिया। यहाँ पर मैं आपको बस उन्हीं पॉइंट को बताऊंगा जो इस क्वेश्चन में टैली होने के बाद भी दोबारा कुछ पॉइंट मिलते हैं, उन्हीं पर डिस्कस करूँगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि क्या-क्या इंडिविजुअल डिफरेंसेस होता है। फर्स्ट ऑफ ऑल तो इंडिविजुअल डिफरेंसेस क्या होता है ये समझिए।
साइकोलॉजिस्ट कहते हैं कि हर इंसान एक यूनिक होता है, उसके बिहेवियर, उसके इंटरेस्ट, इंटरेस्ट में, उसके मेरिट में, bodily, mentally, emotionally, social, moral, है ना, कलर में, स्ट्रक्चर में, हर तरीके का, हर तरीके का डिफरेंस देखने के लिए मिलता है। अब आप ये समझ लें कि डिफरेंस जो होता है वो अगर दो जुड़वे बच्चे भी होते हैं ना, अगर एक जुड़वा बच्चा है तो भी उसके अंदर में आपको उसका डिफरेंस देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पर मैं जल्दी से आपको बता देता हूँ कि कैसे कैसे डिफरेंस देखने के लिए मिलता है। यहाँ देखिए पहला पॉइंट है, पहला पॉइंट है डिफरेंस, है ना, फिजिकल ग्रोथ देखने के लिए, देखने के लिए मिलेगा, मेंटल ग्रोथ देखने के लिए, मोटर स्किल एबिलिटीज़ देखने के लिए मिलेगा आपको। उसके अलावा देखिए और, और यहाँ पर जो दिया हुआ है सोशल में देखने के लिए, मोरल में, है ना, एस्थेटिक में, डाइवर्सिटी में, एप्टीट्यूड में, बिलीफ में, ओपिनियन में, ये सारे चीज़ क्या है, ये सारे चीज़ आपके डिफ्रेंशिएट है जो मैंने पहले भी वीडियोस में सारा एक्सप्लेन कर दिया है, समझा दिया है एक एक करके। और उसके बाद में यहाँ पर मैं आपको बस एक पॉइंट आउट करके बता रहा हूँ ताकि वहाँ से आप इसको समझ लें और जो ऐड किया गया है उसको भी आप यहाँ पर डिफाइन कर लें। टाइप्स ऑफ की बात करें तो, काइंड्स ऑफ की बात करें तो वो भी मैंने बता दिया है आपको। इंटर और इंट्रा का जो एक कॉन्सेप्ट था वो भी मैंने यहाँ पिछले वीडियो में इंटर और इंट्रा, इंट्रा का जो कॉन्सेप्ट था वो भी मैंने पिछले वीडियो में आपको एक्सप्लेन कर दिया है। और यहाँ पर वो उसका डेफिनेशन भी दे दिया, मटेरियल भी प्रोवाइड करवा दिया है, है ना। टाइप्स ऑफ इंट्रा की भी बात हो गई। उसके बाद में अगर हम बात करें कॉजेज़ की, कॉजेज़ की अगर हम बात करें तो कॉजेज़ यहाँ पर ये देखिए दिया हुआ है। थॉर्नडाइक एक बहुत बड़े साइकोलॉजिस्ट है, इन्होंने ये कॉजेस बताए हैं। लेकिन सबसे बड़ा जो कॉजेस होता है इंडिविजुअल डिफरेंसेस का वो होता है आपका हेरिडिटी, है ना, और उसका उसके अलावा होता है आपका एनवायरनमेंट यानी वातावरण होता है, और उसके अलावा हेरिडिटी यानी पूर्वजों के जो चीज़ें होती है वो सब देखने के लिए मिलती है। यहाँ पर उस वीडियो में मैंने सारा चीज़ एक्सप्लेन कर दिया है। ये चीज़ें बहुत टैली करता है, बहुत रिपीट होता है आपका क्वेश्चन, इसीलिए मैंने ये चाहा है कि जो चीज़ें उसमें ऐड की जा रही है उसको मैं डिस्क्राइब कर दूँ। यहाँ पर भी मैंने आपको नोट प्रोवाइड करा दिया है। उसके अलावा देखिए मैंने यहाँ पर इन्फ्लुएंस भी कह दिया है, क्योंकि इसमें साइकोलॉजी में इन्फ्लुएंस बहुत पूछा जाता है कि सोशल का कैसे इन्फ्लुएंस होता है, स्कूल का कैसे इन्फ्लुएंस होता है बच्चे की लाइफ में, फैमिली का कैसे इन्फ्लुएंस होता है, तो मैं इन्फ्लुएंस भी ऐड कर दिया है। आप लिख भी सकते हो, नहीं भी लिख सकते हो अगर आपके पास टाइम है तो। बस मैंने इसलिए इसको ऐड कर दिया है ताकि क्वेश्चन कहीं से भी अधूरा ना रहे। ये देखिए यहाँ पर जो इसमें था पॉइंट मुझे डिस्कस करने के लिए वो ये था कि टीचर का जो रोल होता है, पेरेंट्स का जो रोल होता है और स्कूल का जो रोल्स होता है, वो सारे रोल्स मैंने यहाँ पर डिस्क्राइब कर दिए हैं, मटेरियल प्रोवाइड करा दिया है। ऑब्वियसली इस बात को आप समझ सकते हो कि बच्चा जो होता है एक क्लास में, यहाँ पर आप समझें, एक जो यहाँ पर आप पहले पॉइंट को समझ लें कि रोल जो होता है ऑब्वियसली टीचर का ही पूछा गया है यहाँ पर, बट मैंने बा-, बाकी सारे पॉइंट ऐड कर दिया है। बट मैं आपको समझा देता हूँ कि टीचर्स का जो रोल होता है, ऑब्वियसली टीचर्स का जो रोल होता है क्लास में वो सबसे बड़ा रोल होता है। यानी कि टीचर सबसे पहले फर्स्ट ऑफ ऑल क्या करेगा, फर्स्ट ऑफ ऑल वो जाएगा क्लास में, पहला उसका पहला कर्तव्य क्या होगा कि वो क्लास में जाएगा और सबसे पहले वो बच्चे को समझेगा। यानी कि कोई बॉडीली स्ट्रक्चर से डिफरेंस है, कोई समझने से, कोई बौद्धिक क्षमता से, है ना। कोई गिफ्टेड चाइल्ड है, कोई स्लो लर्नर है, कोई डिसलेक्सिया का प्रॉब्लम है, तो टीचर को सबसे पहले तो जा करके अपने क्लास में समझना है कि बच्चों को किस तरीके से समझाएं, हम किस लेवल से पढ़ाएं, हम किस मेथड से पढ़ाएं, हम किस मीडियम से पढ़ाएं। तो ये सारी चीज़ें सबसे पहले वो वहाँ जा कर के समझ लेगा। समझने के बाद में एक एक पॉइंट यहाँ पर मैंने यहाँ ऐड करके आपको समझा दिया है कि किस तरीके से उसके क्या क्या कहते हैं प्रॉपर डीलिंग को, इंडिविजुअल डिफरेंसेस को, है ना, उसको उसको समझेगा। उसके समझने के बाद में उसको वो सारी चीज़ें प्रोवाइड करवाएगा, प्रोवाइड करा करके उसको फिर समझाएगा और फिर एक एक पॉइंट उसको लिखवा करके जिस तरीके से भी बच्चा सीखना चाहेगा, क्योंकि इंडिविजुअल डिफरेंसेस है तो इंडिविजुअल डिफरेंसेस में बच्चे को सबसे पहले टीचर को समझना ज़रूरी होता है कि बच्चा किस वे में, किस मेथड से, किस मीडियम से और किस तरीके से पढ़ना सीखेगा, है ना। तो ये चीज़ें आपको इसमें इंक्लूड कर देना है, मटेरियल और फिर उसके बाद लेक्चर और उसके बाद क्या कहते हैं एक्सप्लेनेशन भी मैंने बहुत अच्छे से आपको करा दिया है। उसके बाद भी अगर किसी तरह की इंक्वायरी रहती है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखेंगे। और क्या कहते हैं, इसके अलावा अगर आपको हिंदी का मटेरियल चाहिए और अगर उर्दू का मटेरियल चाहिए तो वो भी प्रोवाइड करवा दूंगा मैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। I hope कि आपको वीडियो पसंद आया हो। Thank you so much video देखने के लिए।